दुनिया भर की कहानियों के उर्दू हिंदी तर्जुमे सुनने के लिए हमारा चैनल तर्जुमा सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया। Ignazio Silone की कहानी, Beti Jaisi Gudiya. Tarjuma Sattar Tahir. बेटी की फरमाइश आज भी पूरी होती दिखाई नहीं दे रही थी। कई रोज से वो जब घर से रोजगार की तलाश में निकलता तो उसकी पूरी कोशिश होती कि किसी तरह उसकी मुठभेड़ अपनी पांच बरस की बेटी से न हो जाए। बहुत दिन पहले उसने अपनी बेटी से वादा किया था कि वो उसके लिए एक ऐसी खूबसूरत गुड़िया खरीद कर लाएगा जो उसकी तरह खूबसूरत होगी। मासूम बच्ची ने पूछा था, अब्बू मैं खूबसूरत हूँ? हाँ बेटे, तुम बहुत खूबसूरत हो। हालांकि हकीकत इसके बरक्स थी। उसकी बेटी खासी बदसूरत थी। आंखें बहुत छोटी, नाक बहुत फैला हुआ और कान बड़े, होंठ मोटे और टेढ़े, ठोड़ी नीचे को झुकी हुई, हाथ पांव भी ऐसे ही थे, रंग भी साफ नहीं था। उसके जहन में बच्ची की पैदाइश के बाद कई बार ये ख्याल आया था कि वक्त गुजरने के साथ साथ उसकी बेटी की बदसूरती कम हो जाएगी, लेकिन मामला उसके उलट हुआ और वो जूं जूं बड़ी हुई उसकी बदसूरती नुमायां होती चली गई। उसने अपनी बीवी को समझा दिया था कि वो कभी बेटी को ये एहसास न होने दे कि वो बदसूरत है, बल्कि उसकी तरबियत ऐसे अंदाज में करे कि उसके जहन में कभी ये एहसास पैदा ना हो कि वो दूसरों के मुकाबले में कमतर है। बीवी ये जिम्मेदारी पूरी तरह निभा रही थी। बुरे दिन आते हैं तो पूछ कर नहीं आते। वो जिस फैक्ट्री में काम करता था, एक तो वो पहले ही खसारे में जा रही थी, फिर उसे आग लग गई। कुछ लोग ये भी कहते थे कि फैक्ट्री के मालिक ने जानबूझकर आग लगवाई थी ताकि एक तो बीमे की भारी रकम वसूल कर सके और खसारे का काम छोड़कर कोई नया काम करे और मजदूरों से भी जान छूट जाए। कई महीनों से वो बेकार था। जो चार पैसे बुरे दिनों के लिए बचाए थे वो भी ख़त्म हो चुके थे। अब हालात ऐसे रुख पर आ गए थे कि वो कोशिश करता कि उसे रोज़ाना कोई काम मिल जाए ताकि जब शाम को घर आए तो उसकी जेब में कुछ पैसे हों और हाथ में खाने पीने रोज़मर्रा की ज़रूरतों से भरा हुआ थैला। अक्सर उसे कोई काम न मिलता। पूरे शहर में बेरोज़गारी आम थी और कोई नहीं जानता था कि हालात कब तब्दील होंगे। इन हालात में उसकी बेटी ने गुड़िया की ज़िद शुरू कर दी। वो अब गली मोहल्ले में खेलने चली जाती थी। उसकी माँ को ख्याल था कि उनकी बेटी में खासा एतमाद पैदा हो गया है। वैसे भी गली मोहल्ले के बच्चे भी कोई ऐसे गुलफाम नहीं थे कि वो उनकी बेटी की बदसूरती का मजाक उड़ाते। एक दिन वो गली की किसी लड़की के पास एक गुड़िया देख आई। अब वो बजिद थी कि उसे भी ऐसी ही गुड़िया खरीद कर दी जाए।
वो और उसकी बीवी अपनी बेटी को अपने बुरे हालात के बारे में कुछ बताना नहीं चाहते थे, और अगर बताते भी तो शायद ये बात उनकी बच्ची की समझ में ना आती। उसने अपनी बेटी का दिल रखने के लिए एक गुड़िया, खूबसूरत गुड़िया ला देने का वादा कर लिया। Beti Jaisi खूबसूरत Gudiya लाकर देने वाला जुमला उसके मुंह से ऐसे ही निकल गया था, लेकिन बेटी का जवाब सुनकर उसे ताज्जुब हुआ था। अब्बू, क्या मैं खूबसूरत हूँ? अक्सर जब वो काम की तलाश में भटक रहा होता तो ये जुमला उसके कानों में गूंजने लगता। क्या मेरी बेटी को मालूम हो गया है कि वो खूबसूरत नहीं बल्कि बदशकल है? वो सोचता और कोई जवाब ना दे पाता। असल में वो इस मसले पर कसदन सोचता ही नहीं था। ये ख्याल तो खुद ब खुद उसके जहन में आ जाता था। उसकी बेटी की ज़िद में शिद्दत पैदा होती गई। वो रोती ठुनकती और कहती, मुझे गुड़िया चाहिए, मुझे गुड़िया ला कर दो। हर रोज़ झूठा वादा करके तसल्ली देकर वो खुद को भी खासा परेशान कर रहा था। सोचता, वो उसे क्यों बता नहीं देता कि मैं अभी उसके लिए गुड़िया खरीद नहीं सकता। लेकिन यह बताने की उसमें जुर्रत कभी पैदा ना हो सकी। जब वो काम पर जाने लगता तो वो उसके सिर हो जाती, आज गुड़िया लेकर आना, खाली हाथ ना आना। उसने बीवी से मशवरा किया और सुबह अपनी बेटी के जागने से पहले ही रोजी रोजगार की तलाश में जाने लगा ताकि बेटी से झूठ ना बोलना पड़े। उस रोज उसे कई दिनों के बाद काम मिल गया। एक दुकानदार अपनी दुकान की तौसी और मरम्मत के बाद उसे नए सिरे से तरतीब दे रहा था। उसे कुछ मजदूरों की ज़रूरत थी। दो दिन उसने वहां काम किया और अच्छे खासे पैसे उसे मिल गए। जब दूसरे दिन काम ख़त्म होने के बाद उसे अच्छी खासी रकम अदा की गई तो उसने सोचा, आज मैं गुड़िया खरीद कर ले जाऊंगा। उसने खिलौनों की दुकानों पर एक मुनासिब अच्छी गुड़िया की खूब जांच पड़ताल की। हर गुड़िया जो अच्छी थी बहुत महंगी थी। कुछ गुड़ियां तो ऐसी भी थीं जो इतनी महंगी थीं कि वो अपनी पूरी कमाई अदा करके भी न खरीद सकता था। तीन चार दुकानों पर मुख्तलिफ कीमतों की गुड़ियां देखने के बाद वो एक जगह खड़ा हो गया। उसे कुछ मालूम नहीं था कि अब कितने दिनों के बाद काम मिलेगा। उन पैसों से वो चंद दिनों के लिए घर में राशन भी डाल लेना चाहता था ताकि घर में फाके की नौबत ना आए। बहुत हिसाब किताब लगाकर उसने आखिरी फैसला कर लिया। आठ या दस रुपए से ज़्यादा कीमत की गुड़िया नहीं खरीद सकता था। उसकी बच्ची को भी गुड़िया से कहीं ज़्यादा खुराक की ज़रूरत थी। गुड़िया का क्या था, अच्छे दिन आने पर, मुस्तकिल मुलाजिमत मिलने पर वो उसे फिर गुड़िया खरीद कर दे सकता था। उसने जो गुड़िया खरीदी वो मामूली थी, प्लास्टिक की बनी हुई। बहरहाल उसने गुड़िया खरीदी, लिफाफे में रखी और चल पड़ा। घर जाने से पहले उसने ज़रूरी सामान खरीदा। एक बड़ा थैला उस सामान से तकरीबन आधा भर गया।
इसके बाद वो ट्राम में सवार होकर घर जल्दी पहुंचना चाहता था। ट्राम में बहुत रश था। किसी ने धक्का दिया तो बड़ा थैला उसके हाथ से गिर गया। इधर ट्राम रुकी और लोग उसके थैले को रौंदते, उतरते चढ़ते गए। जब ट्राम चली तो बड़ी मुश्किल से वो अपना थैला उठाने में कामयाब हुआ। वो घर पहुंचा। सामान का थैला देखकर उसकी बीवी की आंखों में चमक पैदा हो गई। एक एक करके वो चीजें निकालने लगी। बेटी भी पास बैठी थी। वो अपनी बेटी को अचानक गुड़िया देकर खुश करना चाहता था। थैले के आखिर में सारे सामान के नीचे वो गुड़िया वाला लिफाफा था। बूझो तो मैं क्या लाया हूं? गुड़िया, गुड़िया, वो खुशी से चीखने लगी। उसने लिफाफे से गुड़िया निकाली। प्लास्टिक की गुड़िया सामान के बोझ और लोगों के कदमों के नीचे रौंदे जाने से बिल्कुल पिचक गई थी। होंठ टेढ़े मेढ़े और मोटे हो गए थे। आंखें अंदर को धंस गई थी। नाक बोझ से फैली हुई थी। गुड़िया का वजूद दोहरा तेहरा हो गया था। वो हैरत और कदरे तासुफ से गुड़िया को देखने लगा। उसकी बेटी ने जल्दी से वो गुड़िया छीन ली। उसे देखा, फिर हंसी। उसकी हंसी बेरिया और मासूम थी। बिल्कुल मेरे जैसी है, वो बोली। अब्बू शुक्रिया, आप मेरे जैसी खूबसूरत गुड़िया लाए। उसने अपनी बीवी की तरफ देखा जो आंसू छुपाने के लिए उठकर जा रही थी।